स्वागत है आपका हमारे चैनल यूपी एग्जाम क्रेजर में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 22 जून से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे ये क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF download करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी PDF download कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कितने लोगों को उत्तर प्रदेश भाषा सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, 5 लोगों को। अगला क्वेश्चन है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने किस शहर में वरुणा और 80 नदियों के कायाकल्प के लिए एक समिति का गठन किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, वाराणसी। अगला क्वेश्चन है, किस प्रदेश के हर जिले में ओवरसीज ट्रेड प्रमोशन सेंटर स्थापित किए जाएंगे? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Uttar Pradesh. अगला क्वेश्चन है, जून 2021 में टेस्ट डेब्यू पर किसी भारतीय महिला क्रिकेटर द्वारा 96 रन बनाकर सर्वोच्च व्यक्तिगत स्कोर का रिकॉर्ड किसने तोड़ा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Shefali Verma. अगला क्वेश्चन है, प्रबंधन विकास संस्थान IMD द्वारा संकलित वार्षिक विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में भारत का क्या स्थान है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, 43वां। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 1 जनवरी 2022 से शुरू होने वाले दूसरे कार्यकाल के लिए संयुक्त राष्ट्र महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Antonio Guterres. अगला क्वेश्चन है, शोधकर्ताओं द्वारा डायनासोर की 6 अलग अलग प्रजातियों के पैरों के निशान कहाँ खोजे गए हैं? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Kent, United Kingdom. अगला क्वेश्चन है, केंद्र ने किस वर्ष तक सड़क दुर्घटना में होने वाली मौतों को 50% तक कम करने का लक्ष्य रखा है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, 2024। अगला क्वेश्चन है, अरुणांक, वर्तक, ब्रह्मांक, उदयक, हिमांक और संपर्क परियोजनाओं का संबंध निम्नलिखित में से किस परिवहन से है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, सड़क परिवहन। अब दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रदेश की दूसरी टिश्यू कल्चर लैब स्थापित की जाएगी? ऑप्शन नंबर ए है बहराइच, बी है बलिया, सी है गोरखपुर और डी है बस्ती। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, बहराइच।
उत्तर प्रदेश में लखनऊ के बाद बहराइच में दूसरा टिश्यू कल्चर लैब स्थापित होगा। इससे यहाँ के किसानों को केले के सस्ते एवं उच्च गुणवत्ता के पौधे सुलभ होंगे। इससे उत्तम कोटि की खेती और कम लागत में ही संभव हो सकेगी। यह लैब जिले में उद्यान विभाग के राजकीय पौधशाला रिसिया में स्थापित होगी। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि उत्तर प्रदेश की दूसरा टिश्यू कल्चर लैब कहाँ पर स्थापित किया जाएगा, तो ये बहराइच में स्थापित किया जाएगा। और उत्तर प्रदेश का जो पहला टिश्यू कल्चर लैब है ये कहाँ पर स्थापित है, तो ये उत्तर प्रदेश के लखनऊ में स्थापित है। और दोस्तों इससे होगा क्या, तो इससे किसानों को केले के सस्ते एवं उच्च गुणवत्ता के पौधे सुलभ होंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने शहर के मुख्य मार्गों की इमारतों को एक ही रंग की करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? ऑप्शन नंबर ए है बिहार, बी है हरियाणा, सी है उत्तर प्रदेश और डी है पंजाब। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C Uttar Pradesh. Uttar Pradesh के शहरों के मुख्य मार्गों पर स्थित आवासीय और व्यावसायिक भवनों के बाहरी हिस्से को विकास प्राधिकरण द्वारा तय रंग में ही रंगना होगा। इस प्रस्ताव को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हरी झंडी दे चुके हैं। आवास एवं शहरी नियोजन विभाग जल्द ही आदेश जारी करने वाला है। इसके लिए भवन स्वामियों को 6 माह की मोहलत मिलेगी। रंगाई का खर्च खुद भवन स्वामियों को उठाना होगा। बाहरी दीवार का रंग ही नहीं बल्कि नेम प्लेट व साइन बोर्ड भी एक जैसे होंगे। नेम प्लेट, साइन बोर्ड का आकार, रंग और लिखावट भी प्राधिकरण तय करेगा। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश सरकार ने एक ऐसा आदेश जारी किया है, उसके तहत शहरों के मुख्य मार्गों पर स्थित आवास, जो भी आवास होंगे तो उनके बाहरी हिस्से के जो रंग है, जो दीवारों का रंग होता है वो एक जैसा होगा। और इसके लिए रंग कौन तय करेगा, तो आपको ध्यान रखना है विकास प्राधिकरण के द्वारा उस रंग को तय किया जाएगा और उस रंग में ही रंगना होगा। और इसके लिए जो भवन स्वामी होंगे उनको 6 माह की मोहलत भी दी जाएगी और रंगाई का जो खर्च होगा वो खुद भवन स्वामी उठाएंगे। और दोस्तों दीवार का रंग ही नहीं बल्कि नेम प्लेट, साइन बोर्ड भी एक जैसे होंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है कि इस तरह का जो आदेश है वो उत्तर प्रदेश में जारी किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बुंदेलखंड का कौन सा जिला कोरोना मुक्त बना? ऑप्शन नंबर ए है झांसी, बी है महोबा, सी है सोनभद्र और डी है वाराणसी। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी महोबा। रविवार को जिले में कोरोना का कोई भी केस नहीं निकला, जिससे महोबा जनपद बुंदेलखंड का पहला कोरोना मुक्त जिला बन गया। जिले में कोरोना का पहला मामला 1 मई 2020 को मिला था। यहां जिला अस्पताल में कार्यरत 2 कर्मचारी पॉजिटिव पाए गए थे। तो दोस्तों बुंदेलखंड का पहला जिला कोरोना मुक्त कौन सा घोषित किया गया है? तो महोबा ये जो है बुंदेलखंड का पहला जिला है जिसे कोरोना मुक्त घोषित किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में खोजी गई नई प्रजाति पायरोस्टिया लालजी का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? ऑप्शन नंबर ए है कॉफी, बी है चाय, सी है अंगूर और डी है बादाम। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए कॉफी। हाल ही में खोजी गई नई प्रजाति पायरोस्टिया लालजी का संबंध कॉफी से है। कॉफी परिवार की जीनस से संबंधित 15 मीटर ऊंचा पेड़ हाल ही में अंडमान द्वीप समूह से भारत और फिलीपींस के शोधकर्ताओं की एक टीम द्वारा खोजा गया है। कॉफी की यह नई प्रजाति पायरोस्टिया लालजी पायरोस्टिया जीनस की प्रजाति है। इसे भारत में पहली बार रिकॉर्ड किया गया है। पायरोस्टिया लालजी को IUCN की रेड लिस्ट के तहत क्रिटिकली इंडेंजर्ड यानी गंभीर रूप से संकटापन्न श्रेणी में रखा गया है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि कॉफ़ी की जो नई प्रजाति है पायरोस्ट्रिया लालजी, ये कहाँ पर खोजी गई है? तो ये जो है अंडमान द्वीप समूह से भारत और फिलीपींस के शोधकर्ताओं की टीम द्वारा खोजी गई है। अगला क्वेश्चन है, चर्चा में रहा न्यू शेफर्ड क्या है? ऑप्शन नंबर ए है कंप्यूटर वायरस, बी है रॉकेट प्रणाली, सी है मेंढक की प्रजाति और डी है इनमें से कोई नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी रॉकेट प्रणाली। न्यू शेफर्ड रॉकेट प्रणाली है। न्यू शेफर्ड का नाम अंतरिक्ष में जाने वाले पहले अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री एलन शेफर्ड के नाम पर रखा गया है। इस रॉकेट प्रणाली द्वारा पृथ्वी से 100 किलोमीटर से अधिक की ऊंचाई पर अंतरिक्ष के लिए उड़ाने और पेलोड की सुविधा प्रदान की जाती है। हाल ही में अमेज़न के संस्थापक और अरबपति जेफ बेजोस की अंतरिक्ष कंपनी ब्लू ओरिजिन ने न्यू शेफर्ड पर पहली सीट के लिए ऑनलाइन नीलामी का आयोजन किया था। इस नीलामी के माध्यम से न्यू शेफर्ड रॉकेट सिस्टम पर्यटकों को अंतरिक्ष में ले जाएगा। विजेता बोली लगाने वाले को बेजोस और उनके भाई के साथ न्यू शेफर्ड पर उड़ान भरने का मौका मिलेगा। न्यू शेफर्ड 20 जुलाई को अपनी पहली मानव उड़ान भरेगा। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि न्यू शेफर्ड क्या है, ये एक रॉकेट प्रणाली है और ये रॉकेट पर्यटकों को पहली बार अंतरिक्ष में ले जाएगा। और ये पहली उड़ान कब भरेगा तो ये भी ध्यान रखना है, 20 जुलाई को ये पहली उड़ान भरेगा। और दोस्तों इसके लिए एक नीलामी की गई थी जिसके तहत न्यू शेफर्ड जो रॉकेट है इसमें बोली लगाने वाले को बेजोस और उनके भाई के साथ उड़ान भरने का मौका मिलेगा, तो इसके लिए बोली लगाई गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन महिला खिलाड़ी टेस्ट मैच की दोनों पारियों में अर्धशतक बनाने वाली पहली भारतीय एवं दुनिया की चौथी बल्लेबाज बन गई हैं? ऑप्शन नंबर ए है स्मृति मंधाना, बी है मिताली राज, सी है शेफाली वर्मा और डी है हरमनप्रीत कौर। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C Shefali Verma.
भारतीय महिला बल्लेबाज शेफाली वर्मा ने इंग्लैंड के खिलाफ चल रहे एकमात्र टेस्ट मैच में इतिहास रच दिया है। शेफाली वर्मा एक तरफ जहां डेब्यू टेस्ट मैच में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली भारतीय बल्लेबाज बन गई हैं, तो वहीं दूसरी ओर डेब्यू टेस्ट मैच की दोनों पारियों में अर्धशतकीय पारी खेलने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं। वहीं डेब्यू टेस्ट मैच में लगातार दो पारियों में अर्धशतक जमाने वाली सबसे युवा बल्लेबाज भी बनने का कमाल कर दिखाया है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जो शेफाली वर्मा है ये भारतीय महिला बल्लेबाज है और इन्होंने भी हाल ही में डेब्यू टेस्ट मैच में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली भारतीय बल्लेबाज ये बन गई थी और अभी इन्होंने डेब्यू टेस्ट मैच की दोनों पारियों में अर्धशतकीय पारी खेलने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर ये बन गई हैं और ये रिकॉर्ड भी इन्होंने बनाया है। और वहीं डेब्यू टेस्ट मैच में लगातार दो पारियों में अर्धशतक जमाने वाली सबसे युवा बल्लेबाज भी बनने का कमाल इन्होंने कर दिखाया है। तो दोस्तों ध्यान रखना, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं यह है क्रिकेटर शेफाली वर्मा। अगला क्वेश्चन है, कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने देश के सुप्रीम कोर्ट में पहले किस अश्वेत व्यक्ति और भारतवंशी को जज के रूप में नामित किया है? ऑप्शन नंबर ए है अरविंद सिंह, बी है अशोक त्यागी, सी है विजय शंकर और डी है महमूद जमाल। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number D, Mahmood Jamal. भारतीय मूल के न्यायाधीश महमूद जमाल ने इतिहास रच दिया है। जमाल को कनाडा के उच्चतम न्यायालय में नामित किया गया है। इसके साथ ही वह देश के शीर्ष न्यायालय में नामित होने वाले प्रथम अश्वेत न्यायाधीश हो गए हैं। प्रधानमंत्री जस्टिस ट्रूडो ने हाल ही में न्यायमूर्ति जमाल को उच्चतम न्यायालय में नामित किए जाने की घोषणा की है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि भारतीय मूल के न्यायाधीश महमूद जमाल जो है ये कनाडा के उच्चतम न्यायालय में नामित किए गए हैं और ये कनाडा के उच्चतम न्यायालय में नामित होने वाले प्रथम अश्वेत न्यायाधीश हैं। तो इस वजह से ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपको उनका नाम अच्छे से ध्यान रखना है। अब दोस्तों कनाडा की अगर बात करें तो कनाडा की राजधानी क्या है? कनाडा की राजधानी है ओटावा। क्या है? ओटावा कनाडा की राजधानी है। कनाडा की मुद्रा क्या है? तो कैनेडियन डॉलर। क्या है? कैनेडियन डॉलर कनाडा की मुद्रा है। और कनाडा के पीएम कौन है? तो जस्टिन ट्रूडो कनाडा के प्रधानमंत्री हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस अफ्रीकी देश में 1098 कैरेट के दुनिया के तीसरे सबसे बड़े डायमंड की खोज की गई है? ऑप्शन नंबर ए है घाना, बी है बोत्सवाना, सी है केन्या और डी है अल्जीरिया। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी बोत्सवाना।
हाल ही में अफ्रीकी देश बोत्सवाना में 1098 कैरेट के दुनिया के तीसरे सबसे बड़े डायमंड यानी हीरा की खोज की गई है। बोत्सवाना की देवस्वाना डायमंड कंपनी द्वारा खोजा गया यह डायमंड वर्ष 1905 में दक्षिण अफ्रीका में खोजे गए 3106 कैरेट कलिनन डायमंड और वर्ष 2015 में बोत्सवाना में ही खोजे गए 1109 कैरेट लेसेडी डा रूना डायमंड के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा डायमंड है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा जो है वो कहाँ पर खोजा गया है, तो ये अफ्रीकी देश बोत्सवाना में खोजा गया है। और दोस्तों दुनिया का जो सबसे बड़ा हीरा है वो कहाँ पर खोजा गया था, तो वर्ष 1905 में ये खोजा गया था, कहाँ पर? दक्षिण अफ्रीका में, और ये 3106 कैरेट का था। और दूसरा कहाँ पर खोजा गया था, तो 2015 में बोत्सवाना में ही ये खोजा गया था 1109 कैरेट वाला। और अब जो है तीसरा दुनिया का सबसे बड़ा डायमंड ये खोजा गया है बोत्सवाना में 1198 कैरेट वाला। और यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं यह है दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा डायमंड। अगला क्वेश्चन है, इब्राहिम रईसी निम्न में से किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? ऑप्शन नंबर ए है ईरान, बी है इराक, सी है इजराइल और डी है इनमें से कोई नहीं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Iran. Iran के कट्टरपंथी नेता इब्राहिम रईसी ने राष्ट्रपति चुनाव में जीत हासिल कर ली है। इब्राहिम रईसी का जन्म साल 1960 में ईरान के दूसरे सबसे बड़े शहर मशहद में हुआ था। इसी शहर में शिया मुसलमानों के लिए सबसे पवित्र मानी जाने वाली मस्जिद भी है। ईरान के गृह मंत्रालय ने शनिवार को बताया कि रईसी को चुनाव में करीब 62% मत मिले। मतदान का प्रतिशत महज 48.8% दर्ज किया गया, जो देश के इतिहास में अब तक का सबसे कम मत प्रतिशत है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि ईरान के राष्ट्रपति के तौर पर किसे निर्वाचित किया गया है, तो इब्राहिम रईसी ये नए राष्ट्रपति बने हैं ईरान के। अब ईरान की अगर बात करें तो ईरान की राजधानी क्या है, तो ईरान की राजधानी है तेहरान। और ईरान की मुद्रा क्या है, तो रियाल ईरान की मुद्रा है। क्या है? रियाल जो है ये ईरान की मुद्रा है। और ईरान के राष्ट्रपति कौन बन गए हैं, तो इब्राहिम रईसी ये ईरान के राष्ट्रपति बन गए हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस इंटरनेशनल योगा डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है 21 जून, बी है 22 जून, सी है 23 जून और डी है 24 जून। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए 21 जून। दुनिया भर में 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने WHO के सहयोग से विकसित एम योगा ऐप भी लॉन्च किया, जो दुनिया भर में उपलब्ध होगा। योग से होने वाले फायदों के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए दुनिया भर में 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है।
और योग दिवस की शुरुआत कब हुई थी? तो दुनिया भर में पहली बार 21 जून 2015 को ये मनाया गया था और तब से हर साल उस दिन को योग दिवस के तौर पर मनाया जाता है। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि हर साल 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के तौर पर मनाया जाता है। तो दोस्तों ये थे 22 जून से संबंधित उत्तर प्रदेश करंट अफेयर और इसके अलावा यूपी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो का क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था, ग्लोबल पीस इंडेक्स 2021 में भारत का रैंक क्या है? इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर सी था, 135वां। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज़ कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग उसका आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन, कौन सा देश फ्यूजन रिएक्टर के लिए दुनिया का सबसे शक्तिशाली चुंबक प्राप्त करने के लिए तैयार है? ऑप्शन नंबर ए है फ्रांस, बी है जर्मनी, सी है जापान और डी है इटली। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.